Hello everyone, welcome to my youtube channel ज्यान पाट चाला आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे multiplication of any number with 11, 111, 1111 and so on इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें हमने डिसकस किया था, multiplication of any number with 11, आज हम 11 के साथ 111, 4 times 1 हो and so on, तो ऐसी calculation, ऐसी multiplication को हमने कैसे करना है using Vedic Math, तो वो हम डिसकस करेंगे starting मैं start करूँगा 11 के साथ, इससे related मैंने एक और भी वीडियो बना रहती है, जिसका link मैं description box में डाल दूँगा और Vedic Math के related जितनी भी मेरी वीडियो हैं, जो playlist है, उसका जो link होगा, वो भी मैं description box में डाल दूँगा, तो starting मैं करता हूँ 11 के साथ, जैसे हमारे पास यहां पर हमारे पास number जो है, that is 23, number हमारे पास क्या है, 23 और हमने इसको multiply किसके साथ करना है, 11 के साथ, तो 23 है, 23 को हम as it is लिखेंगे, यहां पर हमारे पास 11 है, 11 है, two ones है, तो हमने क्या करना है, एक zero last में लगा लेनी है और एक zero पहले, two one है हमारे पास, तो एक last में, एक starting में, तो आप, क्यूंके हमारे पास यहां पर 11 है, two ones है, number of one हमारे पास two है, तो हमने two two numbers के pair बनानी है, और उनको add करते जाना है, जैसे three plus zero किया, तो वो हमारे पास आगया three, next, जो हमारे पास pair बनेगा two digit का, वो that is two three, उन दोनों को जब add करेंगे, we will get five, तो यहां पर आपने five लिख लेना है, और next जो हमारे पास pair है, two numbers का, वो हमारे पास है zero two, और जब उनको add करेंगे, हमारे पास आजाएगा two, तो answer is two fifty three, तो यह हमने twenty three को multiply के eleven के साथ, we will get two fifty three, तो यह हमने पहले भी already discuss किया हुआ है last video में, अब next, अगर हमारे पास triple one है, twenty three है, इसको multiply करना है triple one के साथ, तो मारे पास यहां पर three, three ones हैं, तो two zeros हमने last में लगानी है, और two zero हमने क्या करनी है, starting में लगानी है, अब यहां पर हमारे पास three ones हैं, जैसे यहां पर हमारे पास number one कितने से two, तो two two digit के pair बनाए, last से start करना है, और यहां पर, क्योंकि हमारे पास number one यहां पर three है, तो हम क्या करेंगे, last से starting करेंगे, और three three numbers के pair बनाते जाएंगे, और 3 प्लस 0 प्लस 0, we will get 3, next हमारे पास जो पेर आएगा, 2 प्लस 3 प्लस 0, जब add करेंगे, we will get 5, उसके बाद जो हमारे पास 3 numbers का पेर आएगा, 2, 0, 3, उसको भी add किया, हमारे पास 5 आ गया, और next जो हमारे पास, last pair जो हमारे पास आ रहा है, that is 002, तो उनको जब add किया, हमारे पास, we will get 2, so answer is 2, 5, 5, 3, okay, now one more example, next example में हमारे पास क्या है, 341, लेकिन हमारे पास जिसके साथ इसको multiply करना है, 3 1s हैं, तो 2 0s हमने last में लगानी है, और 2 0s यहां पे हमने starting में लगानी है, क्योंकि number of 1 3 है, तो 3 3 number के pair बनाते जाएंगे, तो इनको जब पहला pair हमारे पास 1 0 0 का है, इनको add किया, हमारे पास आ गया 1, उसके बाद next pair जो हमारे पास है, इसको add करेंगे 5, next pair हमारे पास 3 numbers का add किया, we will get 8, next number जो हमारे पास 3 numbers का pair आएगा, उनको add करेंगे 7, उसके बाद जो next हमारे पास last pair आया है, 003, उनको add किया, we will get 3, so answer is 3, 7, 8, 5, 1, now one more example, 1 more example, 4, 27, और यहाँ पर हमारे पास जो number of 1s है, वो हमारे पास क्या है, 4, तो 4 1s हैं, तो 3 0s हमने last में लगानी है, और 3 0s हमने starting में लगानी है, और जो pair हमने बनाना है, क्योंकि यहाँ पर number of 1s हमारे पास 4 हैं, तो 4 digit का ही यहां पर हमने pair बनाने है तो सबसे पहले हमारे पास जो pair आया उनको add करेंगे seven, उसके बाद जो next हमारे पास pair आया उनको add किया nine, next हमारे पास जो four numbers का pair आया now that is important अब यहां पर देखो अब जितने भी हमारे पास अब तक जो जितने भी pair बने उनको जब add कर रहे थे तो हमारे पास one digit का answer आ रहा था लेकिन यहाँ पे हमारे पास जो है वो answer जो आ रहा है वो two digit का number आ गया तो हमने यहाँ पे क्या करना है जैसे यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले जो pair आया उसको add गिया seven उसके बाद next जो pair आया उसको add किया 9 अब next जो मेरे पास pair आ रहा है उसको जब add कर रहे है तो यहां पर हमारे पास आ रहा है 13 तो 2 digit का number है तो अभी मैंने इसको as it is लिख लिए है separate करता जा रहा हूँ मैं answer को next हमारे पास जो 2 numbers का pair आया उनको जब add किया again यहां पर हमारे पास 13 आ रहा है next जो 4 numbers का pair आया उनको add किया तो यहां पर हमारे पास 1 digit का आ गया अब next जो हमारे पास last pair आ रहा है 4 numbers का उनको add किया तो we will get 4 now अब यहां पर हमारे पास क्योंकि 2 digit के number आ रहे थे अब यहां पर हम लगाएंगे balancing rule अब तक जितने question किये थे जब add कर रहे थे one digit का अंसर आ रहा था तो वहां पे balancing rule नहीं लगाना पड़ रहा था लेकिन यहां पे हम लगाएंगे balancing rule balancing rule के लिए भी मैंने अलग से वीडियो बना रखी है तो आप वो playlist में दे सकते हो तो अब मैं यहां पे balancing rule apply करूँगा 7 तो यहां तो यहां तो हमारे पास one digit है तो यहां पे मैंने one nine लगा लिया अब यहां पे हमारे पास two digit का number है तो यहां से मैं three pick करूँगा और one carry करूँगा वो next में add हो जाएगा तो three 13 में one add करो या three में one add करो वो हमारे पास four तो यहां से मैंने four pick किया और one जो होगा वो next number में add हो जाएगा now six plus one that is seven और next तो अब seven तो मारे पास one digit का ही है ठीक है अब आगे यहां पे कुछ नहीं carry करना तो four को मैंने additive लिखा so answer is four seven four three nine four three nine seven so that is the answer तो ऐसे ही अगर आपके पास four ones है या five ones है तो यही pattern आपने follow करना है five ones है तो four zero last में four zero starting में five five के pair बनाते जाने हैं तो and so on तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे then like the video as well as share the video so thank you so much